दोस्तों नमस्कार, आज की वीडियो में मैं आपको यूनिट्रॉल 1020 AVR का जो block daigram है उसको कैसे रीड करना है, कैसे पढ़ना है, उसके बारे में बताना चाहता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं इस डायग्राम को, ये डायग्राम आपके सामने है। अब देखिए, ये generator हुआ, generator हुआ, generator के आउटपुट से यहाँ पर देख सकते हैं ये लिया गया है main supply from excitation transformer 11 K V by 415 volt. तो ये सप्लाई यहाँ जाएगी, ये जाएगी एस टू में। एस टू क्या है, ये आपका पैनल पार्ट है, कंट्रोल रूम में पैनल रहता है। पैनल में ये two three pole two way switch जैसे काम करता है। और इन केस मान लीजिए यहाँ से कुछ सप्लाई का प्रॉब्लम हुआ, ना मिल पाया, तो अपने पास स्टैंड बाई एक्साइटेशन सप्लाई का ऑप्शन रहता है। यहाँ से ये दो सोर्स हैं, आप यहाँ पर देने का देख सकते हैं, दो सोर्स सप्लाई देने का है। एक चीज़ और आपको बता देना चाहता हूँ कि मान लीजिए, देखिए कई जगह क्या होता है, पीएमजी है, ठीक है, पीएमजी लगा हुआ है। पीएमजी से भी आपको बता देता हूँ, पीएमजी से भी सप्लाई देने का सोर्स रहता है यहाँ पर कई जगह, इसी के थ्रू ये ट्रांसफार्मर ना होकर डायरेक्ट सप्लाई जाती है आपकी यहाँ पर three phase, three phase supply जाती है, एसी, एसी पावर ये जाती है यहाँ पर थ्रू पीएमजी। अब देखिए आगे क्या होता है, ये सारे एमसीबी ऑन रहेंगे, ऑन रहेंगे तो क्या होगा, एक सोर्स यहाँ जाएगा, एक सोर्स यहाँ जाएगा। अब आपका ये जो जी टेन है, जी ट्वेंटी है, ये आपका मेन कंट्रोलर है AVR का। ये आपका मान लीजिए ये मेन हुआ, ये आपका स्टैंड बाई हुआ। एट ए टाइम कोई एक ही रनिंग में रहेगा, एक बंद रहेगा। इसका नाम आप दे सकते हैं सी एच वन, इसको बोल सकते हैं सी एच टू, ऐसा करके यहाँ पर नाम दिए रहते हैं, यहाँ पर लिखे रहते हैं। अब देखिए होता क्या है कि जैसे ही आपका मेन रनिंग में रहेगा और एक बंद रहेगा, तो देखिए ये सप्लाई सोर्स यहाँ आएगी, ठीक है, एक यहाँ पर आएगी। अब थोड़ा सा इसको मिटा मिटा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से चीज़ों को बता सकूँ, समझा सकूँ। एक मिनट, आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझना है तभी अच्छे से इसको समझ पाएंगे। अब देखिए ये सप्लाई सोर्स यहाँ आई, ठीक है, सप्लाई सोर्स एक यहाँ आई, ये इसको ऑन करेंगे एमसीबी को, एक इसको ऑन करेंगे इसको, ठीक है। अब देखिए कंट्रोलर क्या करता है, ये अपने को एसी मिला, ठीक है, इसको क्या काम करेगा, इसको डीसी पावर आउटपुट में देता है। ये आपका रेक्टिफायर लगा हुआ है यहाँ पर, rectifier AC to DC convert करेगा और ये लगा है थर्स्टर। थर्स्टर क्या करता है, अपने को smooth DC, smooth DC provide कराता है आउटपुट में। देखिए ये स्विच दो ठो हैं, एक ये है ना, एक ये है, एक ये यहाँ पर दो स्विच लगे हैं, इनके किसी भी प्रॉब्लम आएगा तो दूसरा ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। अब देखिए ये डीसी सप्लाई यहाँ गई, ये ई जो लिखा हुआ है ये आपका एक्साइटर है, एक्साइटर की फील्ड में सप्लाई जाएगी डीसी पावर, ठीक है, डीसी पावर जाएगी। अब क्या होता है कि जैसे ही फील्ड वाइंडिंग में आप डीसी देंगे तो आपका जो एक्साइटर को जो रोटर है, रोटर में एसी पावर मिलना चालू हो जाएगा। अब एसी पावर मिलेगा तो क्या करेगा, ये इसको आगे जाने देगा, ये आपका डायोड में रेक्टिफायर डायोड यहाँ पर है, डायोड क्या करेगा, ये सब घूमते ही कंडीशन में हो रहा है, ठीक है, ये सब पूरा घूमते कंडीशन में हो रहा है, ठीक है। generator हुआ आपका, एक्साइटर हुआ, इनके पीएमजी कहीं लगा है तो सब चीज़ चीज़ें घूमते ही कंडीशन में हो रही हैं। अब देखिए ये क्या करेगा, ये जो एसी पावर यहाँ मिल रहा है एक्साइटर में, इसको ये डायोड इसको डीसी करके, डीसी कन्वर्ट करके ये generator का जो, ये जो generator का आपका रोटर का फील्ड वाइंडिंग है यहाँ सेंड कर देगा और generator के जो स्टेटर पार्ट में अपने को थ्री फेज पावर मिलना चालू हो जाएगा, ठीक है, पावर मिलेगा। ये देखिए generator सर्किट ब्रेकर क्लोज होगा, सप्लाई यहाँ पर बस बार में, इनकेस यहाँ पर बस बार है तो ये यहाँ पर चली जाएगी। थोड़ा सा मिटा देता हूँ। आशा है आपको चीज़ें थोड़ा थोड़ा समझ में आ रही होंगी। आप इसको एक, एक दो बार देखेंगे तो ऑटोमेटिक सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। अब देखिए होता क्या है कि ये generator के आउटपुट से ही मान लीजिए आपका इलेवन के बी का generator लगा हुआ है, अब generator के आउटपुट से एक पीटी सप्लाई लिया हुआ है, ठीक है। आपको बता देता हूँ कि डीसी सप्लाई भी रहती है। ये देखिए सारे स्विच ऑन होंगे, डीसी पावर दिया हुआ है, ठीक है। दोनों कंट्रोल में डीसी पावर भी अपने का देने का प्रावधान रहता है, ताकि ब्लैकआउट कंडीशन में या किसी कारणवश सोर्स पावर ना रहे तो डीसी से कंटिन्यू अपने सीपीयू को पावर मिलता रहे। अब देखिए पीटी सप्लाई का रेफरेंस लिया रहता है दोनों कंट्रोलर में, ये देख सकते हैं, ठीक है। ये सप्लाई गया, ये देखिए एक सोर्स गया है इधर, ठीक है। अब दोनों सोर्स का क्यों लिया रहता है पीटी, इसका बता, इसके बारे में बताना चाहता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए आपका इलेवन के बी वोल्टेज यहाँ पर जनरेट हो रहा है, आपका इलेवन के बी वोल्टेज यहाँ रनिंग कंडीशन में चल रहा है, ठीक है। अब इन केस मान लीजिए किसी कारणवश वोल्टेज यहाँ पर डिप करते हैं, इस वोल्टेज आते हैं टेन पॉइंट एट के बी, ठीक है। तो क्या करता है AVR, इसको बहुत ही फास्ट और क्विक क्विक रिस्पॉन्स करता है AVR का कंट्रोलर। इसको स्ट्रॉन्ग फील्ड यहाँ पर प्रोवाइड करता है ताकि अपना वोल्टेज यहाँ पर मेंटेन रहे। और ये बहुत ही ए, मतलब रनिंग कंडीशन में बहुत ही तेज़ होता है, ये बहुत ही स्पीड में काम होता है यहाँ पर। और यहाँ पर वोल्टेज इसको इलेवन के भी यहाँ मिलना चालू हो जाते हैं। ये आपका पीटी यहाँ पर दिया रहता है, रेफरेंस यहाँ पर सेटिंग वैल्यू की रहती है आपका कंट्रोलर में कि अपने को कितना वोल्टेज यहाँ पर मेंटेन करके चला चलाएगा AVR. तो यहाँ पर ऑलरेडी सब सारी सेटिंग रहती है वोल्टेज की, कितनी करंट की, कितना अपने को सब कुछ यहाँ पर प्रोवाइड कराना है, तो सारी यहाँ वैल्यू दोनों में सेट की रहती हैं। आप देख सकते हैं यहाँ छोटे छोटे आपका ये AVR का डायोड, मतलब AVR के हिसाब से जो कितना रेफरेंस क्या है उसको यहाँ पर डायोड छोटे छोटे यहाँ पर लगे रहते हैं। ठीक है, तो आप काफ़ी कुछ चीज़ें समझ में आपकी आई होंगी। और यदि कुछ आपके अंदर कुछ मन में क्वेश्चन हो, queries हो, तो आप ज़रूर कुछ कमेंट्स करें मेरे इस वीडियो के बारे में कि मेरा वीडियो कैसा बना है। और यदि आपको कुछ भी डाउट है तो आप मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये देख सकते हैं फील्ड वाइंडिंग का यहाँ पर U zero seven, U zero eight यहाँ पर फील्ड करंट के भी दिया हुआ है, है ना। तो बस इस, इस, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इसके बारे में बताना चाह रहा था। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you.